नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका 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 इस वीडियो में तो आज की इस वीडियो में आपको chemistry के कुछ important question लेके हैं तो यह वो important question दो जाते रेक्जामें पूछे ही जाते हैं और जैसे कि आप सब आपका जो paper है art type of a chemistry applied chemistry का paper यानिकि कल आपका chemistry का paper है तो आज की इस video में अगर आप पूरी अगर आपको वी ऐसा question अगर मिल जाता है ठीक है कि हाँ पर ठीक है कोई item number दे रख़ा होता है तो 88 जो है हमारा वो क्या है इसमें neutron proton है एट एट है proton neutron क्यों होता है neutron जितने भी जहां डिज़िए होती है उसको माइनस कर देते हैं proton से 226 को माइनस कर देंगे एट से हमारा proton neutron निकल निकल आएगा neutron यहां पर आगे कितना 183 ठीक है next question देखते है question number two यह एक number का question है इस तरीके question आ सकते है ठीक है ज़रूरी नहीं है कि यह जो मैंन अभी neutron proton वाला होता है वही है neutron proton निकालने को आ सकता है ठीक है प्लस टू कर लें प्लस बन भी सकता है जिरो प्रेश्य नंबर का question है जाद एक सब्सक्राइब पूछा जाता है इस तरीके का एक्जाम पूछा जाता है तो आप तयारत कर लें क्योंकि बिद्दुद रसानिक शोड़ी में जिंक कॉपर से उपर इस्तित है जिसके कारण पर आपको बिस्थाफ़त कर देगा इसके लवड़न के बिलेन में अता जिंक का लक्षवन जिनका चनल होना शुरू हो जाएगा ठीक है कॉशन नमर फाइब देखंए स्वस्थानिक और समभारिक को परिवाश्ट कीजिए पाछ न Monica कोश्टन एक आप समस्थानिक पोचाही जाता है एक आप समस्तानिक सभावन पर एंट नंग जैसे चार समस्तानी वह वन ऐस टू वन एस टू एस टीवन एस टीव अज वह अलग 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 है लेकिन जवाइफ परमादू संकीय जो रहे हो सही में ठीक है नेक्स्ट के लात का और समभारिक आस परमादू कि माद बिन नो ता परमादू दिन मान सम्भारिक और समस्थानिक में एक ही अंतर होता है समस्थानिक में जो हमारा परमाडू संक्या होता है वो सेम होता है लेकिन जो हमारा दिव्यमान होता है परमाडू वो अलग-अलग होता है वहीं सम्भारिक में परमाडू दिव्यमान सेम होगा लेकिन परमाडू संक्या चेंज होती है विन विन होती है कोशन नमर 6 की बात करें तो नेक्स्ट कोशन की बात करें तो नेक्स्ट कोशन है तो आप से फिक्रण चोड ले सकते हैं अराम से इसको तैया कर सकते हो ठीक है अपने जालक इस्तल से पुणता हट जाते ता दनायन और रोनायन संकैया में परसमा बराबर हो जाते हैं प्रेंकल में लिखाए इस दोश में एक आयन दनायन है या अलनायन अपने जालक बिंदू को छोड़का अंत्रकाशी इस तरह में आ जाते हैं ठीक है दूस्त आप तीन तीन चारचार पॉइंट तीनों दौनों में लिख सकते हो शॉट की भी लिख सकते हैं पाच सिंबर को श सच्छे टिपड़ी लिखिए ठीक है यह कोशन जातर एक्जाम में पूछा जाता है और बढ़िया कोशन है इस वार भी एक्जाम में आने की संभाव में बहुत है इसके सलूशन के आप यहां से इसकी शोट ले सकते हो इसको तैयार कर सकते हो ठीक है नेक्ट कुशन की बात कि ताइम आय का सिल्फाइड आदी इस प्रकार के स्नो की स्रीड़ी में आते हैं यह स्नेक ऐसे स्थानों पर प्रयोग कर जाते हैं जो जो इस नेक्ट बैसलीन जो अर्धर धर ठोस होता है वह उसमें एक्जाम्पल उसका है बैसलीन और ग्रीस ठीक है यह हमारे जैसे लिखा भी है कि मुख्यता ग्रीस प्रता बैसली अड़तर ठोस इसने के रूप में प्रदारतों को मिला कर बेविन प्रकार की ग्रीस तयार की जाती है जिनके गुण बिन बिन होते हैं इनमें ग्रीफाइड ग्रीस कप एक्सिल बेलन एमी ग्रीस अधी सब्सक्राइब करते हैं अग्ला कोशन से पूछा सकता है इक अर्ध स्नेक के आवश्य के गुण बता है आपको इनके टाइप बताने जसे शायन था और सिदिन था हो गया बसपी करण पांच सकते हैं नेक्स्ट क्या है पूछा जाता है तो पूछा जासकता है पता दूँ एक और पूछा जाता जातर की बॉयलर में पप्री बन जाती है उससे हमारा क्या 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 नुक्सान होता बहुता नहीं एक क्योशन और है कि दाग भंग्रून किसे कहते हैं ठीक है नेक्स्ट क्योशन एक और है किलोरीन गैस किस परकार जल को रोगा रोगा रोगानुवासर करती है ठीक है निक्स्ट क depress अप्रामंर किसे कहते हैं ? आपक उतार में यहित्द करामंर किसे कहते है बापके साथ दप जल्के कुछ कर मिलने की किरिया अपक्रामंर कहलाती है फैनन किया हैं ? वाइलर की सते पर उफान आकर जहाग उत्पन होने वाصा की करिया को फैनन कहा जाता है तो जल का जो PHP मान होता है वो साथ होता है तो जल उदासी द्रव है और जल कौन से द्रव हमारा उदासी द्रव है ठीक है next question कि बात कर तो एक important question है एकजाम में पूछा जाता है पाथ नमर को कॉछन है कि COD और BOD क्या है तो तो देखो COD क्या है COD हमारी है पुछा जा सकता है कि जैसे सी ओडी बताइए वाट इस सी ओडी को परिवासट कीजिए या फिर ये भी पूछा जाता है कि उनके अंतरों की बिवेच ना की ठीक है पांच नमर आपके यहां से 100% पक्के हो जाएंगे आप यह बिल्कुल जचोड़ें ठीक है नेक्स्ट कोशन की बात का तो नेक्स्ट कोशन नाइलॉन 6 की एक लग्ट एकाई की सानच ना की जिए दो नमबर में कोशन यह पूछा जा सकता है और जातर पूछा ही जाता है कि नाइलॉन 6 हो गया नाइलॉन 6 हो गया इनकी ठीक है एक नमर का कोशन आपको और बता दूं कि किस बहुलक से आरलीन अटवा एकलीन जैसे रेसे बना जाते हैं यह भी पूछा जाता है किस बहुलक का उपयों नॉन स्ट्रिक बरतन मनाने में की जाता है एल स्ट्राइजर क्या है एक एक नमर के कोशन है इनको फिल्ब छोड़के आजा हुआ है तो आज की वीडियो मसं इतना ही आई यह जो वह कोशन दो चातर रहें पढ़के बताएं वो सारे कोशन आप उनको तयर कीजिए और मैंने अंसर इसलिए लिए यहां आप कि अगर आप को आंसर किसी चीज़ का नहीं मिलना तो आप यहां से आंसर उसको देख सकते हैं उसको तैयार कर सक्ते हो ठीक है तो वीडियो में अंतर सक बने रहें वीडियो में अंतरत